फ्रेंड्स, मैं Priyanka, welcome to my channel. आज की ये रेसिपी आपको पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं और ये रेसिपी अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
chocolate cake तो आपने बहुत खाए होंगे, पर इस तरह से एक बार chocolate cake को बनाकर ज़रूर देखें। ये बहुत हल्का होता है, बिल्कुल भी भारी नहीं होते हैं, छोटे छोटे बाइट्स में आते हैं तो खाने में भी बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए इस रेसिपी को देख लेते हैं और कैसे बनाते हैं वो भी देख लेते हैं। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए सूजी। यहाँ पर मैंने एक कप सूजी लिया है, ये नॉर्मल सा सूजी है। साथ में हमें चाहिए ब्राउन शुगर, ये आधा कप मैंने ब्राउन शुगर लिया है, यानी कि जितना हमें सूजी चाहिए उससे आधा हमें चाहिए ब्राउन शुगर। साथ में हम ले लेंगे कोको पाउडर। यहाँ पर मैंने अनस्वीटेंड कोको पाउडर लिया है और ये हमें दो बड़े चम्मच भर के लेना है। साथ में हमें चाहिए मिल्क पाउडर। यहाँ पर मैंने one fourth cup milk powder लिया है। अब ये सब जो सूखे इंग्रेडिएंट्स हैं इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। आप चाहो तो छन्नी की मदद से छान कर भी आप इसे मिक्स कर सकते हो, क्योंकि ब्राउन शुगर बहुत ही छोटे छोटे होते हैं तो ये छन्नी में से आसानी से निकल भी जाते हैं। तो अगर ऐसा ना हो तो ब्राउन शुगर को आप थोड़ा सा पीस के पाउडर भी बना सकते हो और फिर उसमें ऐड कर सकते हो, तो उससे ये जल्दी जल्दी मिक्स हो जाते हैं। तो इसे मिक्स कर लेना बहुत ज़रूरी होते हैं। फिर इसमें ऐड कर देंगे दही। यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप दही ले लिया है। साथ में हमें चाहिए तेल, ये वन फोर्थ कप तेल है, नॉर्मल सा तेल है ये। और उसी के साथ हमें चाहिए वैनिला एसेंस वन टीस्पून। अभी इन सब चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पर मैंने दही लिया है क्योंकि ये eggless cake है, तो eggless cake में दही डालना बहुत ज़रूरी होते हैं। और साथ में मैंने तेल लिया है, ये नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल है, इसका कोई फ्रेगरेंस नहीं है। तो ये मैंने वन फोर्थ कप लिया है, पर आप चाहो तो इसमें तेल की जगह पर आप मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हो। तो ये अच्छे से मिक्स करना ज़रूरी है। इसके लिए थोड़ा सा दूध इसमें ऐड कर देंगे। वन थर्ड कप मैंने दूध ले लिया है और ये दूध रूम टेम्परेचर में है। तो अभी इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और हाँ, जो मैं बात बता रही थी वो ये है कि तेल मैंने इसलिए लिया है कि ये बनने के बाद जब ठंडा भी हो जाएंगे तो तेल की वजह से ये मॉइस्ट रहते हैं, सॉफ्ट रहते हैं। पर अगर आप सिर्फ बटर यूज़ करते हो तो उससे बटर का टेस्ट तो इसमें आते हैं, पर ये ठंडा हो जाने के बाद बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाते हैं।
तो इसलिए मैंने तेल ले लिया है। अब इसे ढक्कन लगा देंगे और पंद्रह मिनट के लिए इसे साइड में रख देंगे। तो पंद्रह मिनट के बाद ये कुछ इस तरह से दिखेंगे, क्योंकि सूजी ने सारा मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लिया है, तो ये काफ़ी टाइट सा डो बनके तैयार हो गए हैं। तो फिर इसमें ऐड कर देंगे बेकिंग पाउडर। यहाँ पर मैंने सिर्फ बेकिंग पाउडर लिया है, बेकिंग सोडा नहीं लिया है। तो बेकिंग पाउडर यहाँ पर आधा चम्मच ऐड कर देंगे और उसी के साथ इसमें थोड़ा सा और दूध इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर वन थर्ड कप दूध मैं और डाल रही हूँ, क्योंकि ये काफ़ी टाइट डो बन गए हैं। तो इसे अभी हमें थोड़ा सा पतला बनाना है। तो अभी कंटिन्यूअसली चम्मच की मदद से इसे मिक्स करते रहना है। और अगर आपके पास ब्राउन शुगर ना हो तो आप घर में जो नॉर्मल सी सादा चीनी यूज़ करते हो उसे पीस कर भी इसमें ऐड कर सकते हो। पर जो ब्राउन शुगर है वो थोड़ा सा हेल्दी ऑप्शन है, इसलिए मैं ब्राउन शुगर यूज़ करती हूँ। तो रॉ शुगर भी आपके पास हो तो आप रॉ शुगर भी यूज़ कर सकते हो। तो इसे अभी अच्छे से मिक्स कर लेना बहुत ज़रूरी है। तो लगातार चलाते हुए इसे हमें मिक्स करना है, क्योंकि कहीं पर भी हमें लम्प नहीं चाहिए। और ये देखिए ये मिक्स हो गए हैं और ऐसी ही कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। तो यहाँ पर मैंने बेकिंग पाउडर आखिर में इसलिए डाला है क्योंकि हमने पंद्रह मिनट का स्टैंडिंग टाइम दिया था इसको। तो बेकिंग पाउडर डालने के बाद आप ज़्यादा टाइम तक यू इसे वेट में नहीं डाल सकते हो, इसे तुरंत हमें बेक करना होता है। तो इसके लिए मैंने इसे पहले स्टैंडिंग टाइम में रख दिया था और उसके बाद इसे इसमें मैंने बेकिंग पाउडर ऐड किया है और साथ में थोड़ा सा दूध। अगर आपके पास दूध ना हो तो इसे ना बनाएं, पर पानी के साथ इसमें बिल्कुल भी ना बनाएं। दूध की जगह कोई कोई लोग पूछते हैं दूध की जगह पानी डाल दे तो चलेगा, तो ये बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो ये मिक्स हो गए हैं और उसके बाद हमें चाहिए इस तरह की इडली मोल्ड। तो नीचे का जो पोर्शन है उसे मैं छोड़ देती हूँ क्योंकि उसमें पानी चला आता है। तो ऊपर का जो पोर्शन है उनमें तेल से ग्रीस कर लीजिए या फिर थोड़ी सी बटर के साथ ग्रीस कर लीजिए। और फिर हमें थोड़ा थोड़ा पोर्शन इसमें डालना है क्योंकि ये जब स्टीम होंगे तो ये फूल के डबल हो जाते हैं और इसके लिए इसे पूरा ना भरे, नहीं तो ये फूल के बाहर उछल के आ जाते हैं। तो इसे प्रिवेंट करने के लिए बस थोड़ा सा ही इसे डालें, पूरा इसे ना भरें। और इस तरह से बाकी सारे जो मोल्ड है उसे भी सेम प्रोसेस में भर के तैयार कर लेंगे। मैंने एक एक टुकड़ा यहाँ पर काजू डाल दिया है, आप चाहे तो बादाम या फिर कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें मिक्स करके भी डाल सकते हो, पर इस तरह से मैंने डाला है क्योंकि ये दिखने में अच्छे लगते हैं।
बस इसीलिए। और आप चाहो तो थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स, किशमिश ये सब काट के इसमें मिलाकर भी इसे डाल सकते हो। तो ये रेडी हो गए हैं स्टीम होने के लिए। तो स्टीम करने के लिए हमें चाहिए प्रेशर कुकर और उसमें पानी डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने अंदाजे से डेढ़ कप पानी ले लिया है। फिर उसमें डाल देंगे ये इडली मोल्ड और फिर इसे ढक्कन लगा देंगे गैस्केट के साथ। और इसका जो विसल है उसे नहीं लगाना है, इसका विसल हमें खोल के रखना है। और फिर इसे स्टीम कर लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर चौदह से सोलह मिनट के लिए और फिर तैयार हो जाएगी हमारी केक। ये देखिए ये बन गए हैं और एक चाकू की मदद से चेक कर लेंगे कि ये पूरी तरह से तैयार है कि नहीं। और ये देखिए चाकू एकदम क्लीन निकले हैं, मतलब ये पूरी तरह से तैयार है। अभी ये काफ़ी गर्म है तो पहले इस ट्रेस को इस तरह से निकाल के अलग कर लेंगे और उसके बाद इसे डिमोल्ड कर लेंगे। ये अभी काफ़ी गर्म है तो ये काम आपको बहुत ही सावधानी से करना है और हल्का सा ठंडा होने के बाद ही हमें इसे डिमोल्ड करना है। तो डिमोल्ड करने के लिए एक शार्प नाइफ़ की मदद से इसका जो साइड है उसे छुड़ा लेंगे और ये अपने आप ही निकल आते हैं। और ये देखिए हमारा chocolate सूजी केक कितनी अच्छी तरह से बन के तैयार हो गए हैं। ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बने हैं और बहुत फ्लफ़ी है, बहुत हल्का है। इसे इस तरह से घर पर एक बार ज़रूर बना कर देखें। इसे आप ऑफिस में दे सकते हो, बच्चों के स्कूल के टिफ़िन में, कॉलेज में आप लेके जा सकते हो, या फिर घर में ऐसे ही जब भी आपको कुछ भी मंचिंग करने का टाइम अच्छा लगे या फिर चाहत हो तो आप इसे घर में ही इसे बनाकर स्टोर करके रख दें और फिर जब चाहे इसे यूज़ करें। कोई भी मेहमान हो, बच्चे घर में आए तो आप इसे दे सकते हो। इसका टेस्ट बहुत अच्छे आते हैं। अगर आप चाहो तो ऊपर से थोड़ी सी लिक्विड chocolate या फिर chocolate सॉस ड्रिजल करके भी आप सर्व कर सकते हो। तो इसे घर पर ज़रूर ट्राई करके देखिए और फिर मुझे बताइए कि ये कैसी बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।